हेलो, और इस वीडियो के अंदर अपन लोग देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर क्लास 12th का। नेक्स्ट चैप्टर मतलब देखो, अब मैं पहले चैप्टर से ही करवाऊंगा आप लोगों को। तो एक चीज़ सुनो, एक पूरा चैप्टर मैं पहले कंप्लीट कर चुका हूँ, कौन सा? इलेक्ट्रिक करंट वाला। वो पढ़ना आप अच्छे से, और उसका मैं एक टेस्ट भी रेडी कर रहा हूँ, तो वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा कुछ टाइम बाद, और आप उसको देखे देखना। तो अब अपन लोग आज शुरू करते हैं फर्स्ट चैप्टर बुक का, और चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, तो बेसिक बेसिक बताऊंगा मैं आज आपको, और उसके बाद में नेक्स्ट देखेंगे उस चैप्टर के बारे में अलग इंफॉर्मेशंस। ठीक है, सुनो, देखिए आगे बात करते हैं। देखो सबसे पहले तो आप ये देखो कि जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है चैप्टर, इसकी नॉर्मल डेफिनेशन सुनो। नॉर्मल डेफिनेशन अगर इसकी बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं चार्ज क्या होता है। ठीक है, ये मैं वैसे ऑलरेडी मेरा जो इलेक्ट्रिक करंट वाला चैप्टर है उसके अंदर बता चुका हूं कि चार्ज क्या होता है, बट एक बार इसको रिपीट करते हैं, दोबारा देखते हैं। सुनो, जो आपका चार्ज है, एक चीज सुनो, ये आपका न्यूक्लियस है, और इसके बार बार आपने पढ़ा था कि क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है। अब आप एक चीज सुनो, असल में ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन नेम है, ये तो हमने बाद में दिए। असल में जब न्यूक्लियस का शुरू में डिस्कवरी हुआ था तो हमें पता चला कि न्यूक्लियस के अंदर दो टाइप के पार्टिकल होते हैं। एक तो आपके पार्टिकल होते हैं पॉजिटिव टाइप के, और एक आपके पार्टिकल होते हैं नेगेटिव टाइप के। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव भी हमने बाद में दिया। असल में शुरू में हमें सिर्फ इतना पता चला था कि दो डिफरेंट टाइप के पार्टिकल्स होते हैं। एक तो वो वाले टाइप के पार्टिकल जिनको अपन लोग ये बोल सकते हो कि एक तो ए नेचर के पार्टिकल और एक बी नेचर के पार्टिकल। ठीक है, बाद में जब अलग डिस्कवरी हुई तो हमें पता चला कि ये जो ए नेचर के पार्टिकल है ये वाले, और ये जो बी नेचर के पार्टिकल है, ये कई चीज़ों में एक दूसरे के बिल्कुल उल्टे हैं। तो हमने जो ये वाला पोर्शन था इसको नाम दे दिया पॉजिटिव नेचर का पार्टिकल, जिसको आप लोग एक टाइप से बोल सकते हो प्रोटॉन, और एक जो आपका पार्टिकल था जिसको हमने दे दिया बी टाइप के नेचर का नाम, और इसको हमने दे दिया इलेक्ट्रॉन नाम। ठीक, तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन है वो और कुछ नहीं है। जब न्यूक्लियस की डिस्कवरी हुई तो उसके अंदर जो आपके दो टाइप के जो आपके पता चले पार्टिकल्स, उन्हीं का नाम है। ठीक है, अब सुनो, जो इलेक्ट्रॉन होता है और जो प्रोटॉन होता है, इसके ऊपर ये नेगेटिव है और इसके ऊपर प्रोटॉन के ऊपर ऐसा ही एक क्या होता है, पॉजिटिव होता है। आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि न्यूक्लियस के अंदर तीन टाइप के पार्टिकल होते हैं। एक आपका होता है प्रोटॉन, एक आपका होता है न्यूट्रॉन, और एक आपका होता है इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब एक चीज सुनो, जो आपका प्रोटॉन होता है उसका मास होता है 1.6 × 10⁻²৭ किलोग्राम।
ये डेटा आपको याद रखना है कि प्रोटॉन का मास है वो इतना होता है। न्यूट्रॉन के मास की अगर बात करें तो न्यूट्रॉन का मास होता है 1.6 into 10 to power -7 27 kg। एक चीज ध्यान रखना, इन दोनों का मास है वो लगभग इक्वल होता है, बट अगर आपको कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ ले कि इन दोनों में से किसका मास ज़्यादा होता है, तो न्यूट्रॉन का मास ज़्यादा होता है। चलो मैं इसको आगे लिख देता हूँ। इसका तो होता है 1.672 into 10 to power -27 kg और इसका होता है 1.675 into 10 to power -27 kg। तो ऑब्वियसली ये वाला ज़्यादा हैवी है। इलेक्ट्रॉन का जो आपका मास होता है, इलेक्ट्रॉन का जो आपका मास होता है वो आपका होता है 9.1 into 10 to power -21 kg। ये तीनों डेटा आपको अच्छे से याद रखने हैं, प्रोटॉन का मास, न्यूट्रॉन का मास और इलेक्ट्रॉन का मास। अब आगे अगर मैं बात करता हूं, देखो प्रोटॉन के ऊपर ये जो इसका नेचर है इसको हमने नाम दिया चार्ज, और ये नेचर इसका कितना स्ट्रॉन्ग है इसको हम बोलते हैं इसके चार्ज की वैल्यू। तो प्रोटॉन का जो चार्ज होता है, प्रोटॉन की जो पावर है एक टाइप की इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की, मतलब ये बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉन को किसी टाइप से छेड़ने की जो उसकी पावर है, जिसको हम लोग एक साइंटिफिकली नेम दे रहे हैं चार्ज, वो पावर है 1.6 into 10 to power -19 coulomb. ठीक है, देखो एक चीज बताता हूं, ये जो प्रोटॉन की जो पावर है उसके ऊपर जो पॉजिटिव है, जिसको अपन लोग आज के टाइम में चार्ज बोलते हैं, और इलेक्ट्रॉन के ऊपर भी ऐसी एक पावर है, बट ये पावर और ये पावर बिल्कुल अपोजिट है एक दूसरे के, इसी को भी अपन लोग क्या बोलते हैं, चार्ज बोलते हैं। ये दोनों जो पावर्स है इनके बारे में एक साइंटिस्ट था जिसने हमें सबसे पहले बताया, और उस साइंटिस्ट का नाम क्या था, कुलम था। तो उस साइंटिस्ट का नाम कुलम था, तो इसीलिए उसको ऑनर देने के लिए हमने ये बोला कि प्रोटॉन का जो चार्ज है या प्रोटॉन की जो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की जो पावर है, या दूसरा ऐसा ही कोई प्रोटॉन है उसको रिपेल करने की जो पावर है, ध्यान रखना अभी जो नेचर का ये रूल है, सेम पार्टिकल को हमेशा क्या करेगा, लगभग केस में रिपेल करेगा। देखो मैं लगभग इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अब आप बोलोगे कि सर ये आपका न्यूक्लियस है, इसके अंदर बहुत सारे प्रोटॉन है, तो ये तो सारे एक पॉजिटिव है, तो ये तो एक दूसरे को रिपेल करने चाहिए, इस हिसाब से तो ये दूर भाग जाने चाहिए और न्यूक्लियस है वो खराब हो जाना चाहिए। बट तभी मैं बोल रहा हूं कि सेम नेचर के जो पार्टिकल है वो लगभग केस में क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगा कि यहाँ वो रिपेल क्यों नहीं कर रहे और अदर केसेज में वो रिपेल क्यों करते हैं। और अपोजिट नेचर के जो पार्टिकल है अपोजिट नेचर के जो पार्टिकल है वो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो ये दोनों आपको ध्यान रखने हैं, कौन से नेचर के पार्टिकल है वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं और कौन से नेचर के जो पार्टिकल है वो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। अब सुनो, ये प्रोटॉन की जो अट्रैक्टिंग पावर है, जिसको कूलम नाम के साइंटिस्ट ने नापा था और बताया था हमें कि ये पावर कितनी है, ये पावर है 1.6 × 10⁻¹৯। बस इस पावर को ही क्या बोलते हैं अपन लोग, इस पावर को ही बोलते हैं चार्ज, ठीक है। और प्रोटॉन की ये जो पावर है ये प्लस वाली पावर है, मतलब एक टाइप का हमने इसको पॉजिटिव साइन दिया, तो ये है प्लस 1.6 × 10⁻¹৯। उसके बाद में कूलम ने ये पता लगाया कि इलेक्ट्रॉन के पास भी ऐसी पावर है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन की जो पावर है वो है, मतलब इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है वो है 1.6 × 10⁻¹৯ कूलम। बट ये जो पावर है और ये जो पावर है ये अलग अलग टाइप की है, मतलब ये अगर पॉजिटिव है तो ये थोड़ी डिफरेंट टाइप की है, इसको हमने नाम दिया माइनस। बाद में ये पता चला कि न्यूट्रॉन के पास ऐसी कोई पावर नहीं है, तो जो न्यूट्रॉन का चार्ज है उसको मैं कितना लिख सकता हूं, जीरो। यानी मेरे कहने का मतलब ये है, देखो अगर आप एक प्रोटॉन को और एक इलेक्ट्रॉन को पास पास रख दोगे तो ये एक दूसरे को छेड़ेंगे, एक टाइप से ये एक दूसरे को इफेक्ट करेंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ करेंगे, मतलब मेरा कहने का मतलब अट्रैक्ट करेंगे। अगर आप प्रोटॉन प्रोटॉन को पास रख दोगे तो ये भी आपस में कुछ इंटरेक्शन दिखाएंगे, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को पास या दूर रख दो ये भी आपस में कुछ इंटरेक्शन दिखाएंगे। बट एक प्रोटॉन पड़ा है, उसके पास में अगर आप एक न्यूट्रॉन चाहे यहाँ ले आओ यहाँ ले आओ, इसको ना कोई फर्क पड़ने वाला ना इसको कोई फर्क पड़ने वाला। तो हमने इसको इलेक्ट्रॉन के पास लेके आए और ना इलेक्ट्रॉन पे इसका कुछ फर्क पड़ा ना इस पे कुछ फर्क पड़ा, तो हमने बोला कि ये न्यूट्रॉन है, ये एक ऐसा पार्टिकल है जिसको इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन से कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी इसकी जो अट्रैक्टिंग या रिपेलिंग पावर है जिसको हमने एक मॉडर्न साइंस में नाम दिया चार्ज, वो कितना है, जीरो। तो ये ध्यान रखना, जो इलेक्ट्रॉन का, हाँ ये 6 डेटा आपको याद रखने हैं, प्रोटॉन का मास इतना, न्यूट्रॉन का मास इतना, इलेक्ट्रॉन का मास इतना, प्रोटॉन का चार्ज इतना, इलेक्ट्रॉन का चार्ज इतना, और न्यूट्रॉन का तो कोई चार्ज होता ही नहीं, न्यूट्रॉन का जो चार्ज है वो आपका कितना है, जीरो। तो ये आपको ध्यान रखना है और इतना आपको करना है। अब एक बार इसको इरेज करते हैं, उसके बाद में आगे देखते हैं।
अब देखो आपका जो एक टॉपिक है वो है ऑकरेंस ऑफ चार्ज। सुनो इसको, देखो सबसे पहले चार्ज के बारे में पता तब चला जब एक साइंटिस्ट था। देखो सबसे पहले तो ये पता चला कि एक साइंटिस्ट था, शायद मुझे अब पूरा इसका मतलब ऑथेंटिसिटी है पता नहीं है, ना ही तुम्हारे एग्जाम में ऐसी कोई स्टोरी पूछेंगे, बट ध्यान रखो एक थेल्स नाम का साइंटिस्ट था, उसे सी के पास कुछ ऐसे पत्थर मिले थे कि उसने उस पत्थरों को आपस में भिड़ाया या कुछ किया तो उनमें कुछ स्पार्किंग हुई, कुछ चिंगारी सी जनरेट हुई और उसने चार्ज के बारे में पता लगाया। चलो इसको छोड़ते हैं, मैं आपको बताता हूँ रियलिटी। शुरू में एक साइंटिस्ट था, उसने किया क्या, एक तो उसने कैटफर ली। कैटफर आप देखते हो, मैं आपको बताता हूँ कैटफर क्या होता है। देखो अपन लोग सर्दियों में जब कोट वगैरह लाते हैं अपना, तो उस कोट के अंदर वाली साइड कभी देखना, कपड़े को गर्म रखने के लिए एक बिल्ली के बाल जैसा एक ऐसा कुछ कपड़ा होता है, उसको बोलते हैं कैटफर। उसने इस कैटफर को रब किया एबोनाइट की रोड से। एबोनाइट एक मटेरियल होता है और उसकी रोड थी, उसके साथ इसने इसको क्या किया, रब किया। जब उसने इसके साथ इसको रब किया तो उसने पाया कि कैटफर है उसका नेचर क्या हो गया, पॉजिटिव। यानी जब कैटफर का नेचर ऐसा हो गया जैसा प्रोटॉन का नेचर होता है, ठीक है, और एबोनाइट का नेचर है वो कैसा हो गया, माइनस, ठीक है। तो सबसे पहले चार्ज के बारे में ऐसा पता लगा, फिर इसके बारे में उसने एक डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दी कि ऐसा क्यों हुआ। तो चलो सुनते हैं डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन कि ऐसा हुआ क्यों, ठीक है। देखो आपको पता है कोई भी आपका जो चार्ज होता है उसके अंदर एक तो होता है प्रोटॉन, ठीक है, सॉरी, कोई भी मटेरियल होता है उसके अंदर एक तो आपके होते हैं प्रोटॉन और एक आपके होते हैं इलेक्ट्रॉन। न्यूट्रॉन का कोई रोल नहीं होता किसी को पॉजिटिव या नेगेटिव बनाने में, क्योंकि उसका चार्ज कितना है, जीरो है। अब एक चीज सुनो, देखो मान लो कोई मटेरियल है, ये उसका न्यूक्लियस है, ये बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है। इन इलेक्ट्रॉन्स में से अगर देखो जनरल क्या होते हैं, दुनिया के अंदर जितने भी मटेरियल है सारे क्या होते हैं, न्यूट्रल होते हैं। न्यूट्रल होने का मतलब क्या हुआ, उनके अंदर जितने पॉजिटिव है उतने उसके अंदर क्या है, नेगेटिव है, यानी जितने उसके अंदर प्लस चार्ज है उतना ही क्या है, माइनस चार्ज है। अब अगर मैं यहां से इन दो इलेक्ट्रॉन्स को हटा दूं तो जो आपके पॉजिटिव चार्ज है वो तो पहले जितना ही रहेगा, ठीक है, लेकिन आपका जो नेगेटिव चार्ज है वो दो क्या हो गया, कम हो गया। अब बताओ डोमिनेंसी किसकी रहेगी, मतलब डोमिनेंट कौन सा रहेगा? तो सीधी सी बात है, पॉजिटिव ज्यादा है तो वो क्या रहेगा, डोमिनेंट। यानी अब इस मटेरियल पे जो ओवरऑल साइन है वो क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा। तो कभी भी ये मत समझना कि पॉजिटिव का मतलब होता है उस चीज के अंदर प्रोटॉन ज्यादा है। प्रोटॉन सभी चीजों के अंदर उतने ही होते हैं। अगर कोई चीज पॉजिटिव है तो इसका मतलब ये है कि उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है उनकी कमी है, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन कम हो गए हैं। इसका उल्टा, अगर हम इस कोई मटेरियल के साथ इसको रब करें और इसके ऊपर दो इलेक्ट्रॉन कहीं से फालतू आ जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि उसके ऊपर पॉजिटिव तो पहले जितना ही है, लेकिन नेगेटिव क्या हो गया, थोड़ा सा ज्यादा हो गया। तो अब डोमिनेंसी किसकी रहेगी, नेगेटिव की। यानी सीधा सा मतलब ये है कि इसके ऊपर जो चार्ज आया उसमें जो नेगेटिव है उसकी डोमिनेंसी क्या हो गई, ज्यादा हो गई। तो ये इतना आपको क्लियर होना चाहिए कि अगर कोई चीज के ऊपर कहीं से इलेक्ट्रॉन आके बैठ जाते हैं, इलेक्ट्रॉन आके एडजस्ट हो जाते हैं, तो वो चीज कैसी बन जाती है, ओवरऑल नेगेटिव बन जाती है। और अगर कोई चीज के ऊपर कहीं से पॉजिटिव आके एडजस्ट हो जाता है तब वो चीज कैसी बन जाती है, तब वो चीज आपकी बन जाती है कौन सी, एक टाइप से पॉजिटिव बन जाती है। अब एक चीज सुनो, मैं अब इसकी एक्सप्लेनेशन देता हूं ऐसा क्यों हुआ। देखो, दुनिया के अंदर कई चीजें तो ऐसी होती है जिनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो काफी ढीले बंधे होते हैं, ठीक है। मतलब ये इलेक्ट्रॉन है ये काफी लूजली बाउंड होते हैं और जल्दी से ये भाग जाते हैं इस चीज को छोड़ के, ठीक है। और कई चीजें ऐसी होती है जिनमें न्यूक्लियस है वो इलेक्ट्रॉन्स को इतना तगड़े से खींचता है कि चाहे कुछ भी कर ले ये यहाँ से छुड़ा के नहीं जा सकते। जैसा आपने पढ़ा भी होगा, जो आपके जितने भी ग्लास होते हैं या आपका प्लास्टिक होता है या आपका वुड होता है, इनके अंदर इलेक्ट्रिसिटी क्यों नहीं पास होती? इनके अंदर इलेक्ट्रिसिटी इसीलिए पास नहीं होती है क्योंकि इनके अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो इलेक्ट्रॉन्स को इतना स्ट्रांगली होल्ड करके रखता है कि इलेक्ट्रॉन्स कहीं जा ही नहीं सकते, ठीक है। अब सुनो, अगर इलेक्ट्रॉन्स कहीं नहीं जा सकते तो इसका सीधा सा मीन तो ये हुआ कि इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन सिर्फ आएंगे, जाएंगे कहीं नहीं। मैं इसको और अच्छे से समझाता हूं। असल में हुआ क्या था, जब उन्होंने कैटफर को एबोनाइट की रोड के ऊपर रब किया तो कैटफर है, इसकी नेचर ही ऐसी है कि जब इसको हमने अपने हाथों से ऐसे ऐसे रब किया तो हमने अपने हाथ से इस पे कुछ फोर्स दिया, हमने इस पे कुछ वर्क किया, और फिजिक्स के अकॉर्डिंग वो वर्क किसमें कन्वर्ट हो गया, वो वर्क कन्वर्ट हो गया एनर्जी में। वो एनर्जी किसने ले ली, इस कैटफर के इलेक्ट्रॉन्स ने ले ली, और ये इलेक्ट्रॉन्स यहां से पीछा छुड़ा के इसके ऊपर क्या कर गए, जंप कर गए। अब इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की क्या हो गई, कमी हो गई, और जिस चीज के ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो जाती है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं, पॉजिटिव। तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। और जो आपका एबोनाइट का रोड था वो उसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, उसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, नेगेटिव। तो ध्यान रखना, चार्ज दो टाइप के होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अगर कोई चीज को छोड़ के इलेक्ट्रॉन भाग जाते हैं तो उसको अपन लोग बोलते हैं पॉजिटिव चार्ज, और अगर कोई चीज के ऊपर इलेक्ट्रॉन है वो जरूरत से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन उसके ऊपर आ जाते हैं तो उसको अपन लोग बोलते हैं नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज में आपको अच्छे से फर्क नजर होना चाहिए। आगे चलो इस वीडियो के अंदर मैं इतना ही बताता हूं आपको कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होता क्या है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर बाकी के मटेरियल को कवर अप करते हैं। बाय।